नमस्कार, Currency Morning Podcast में आपका स्वागत है। साथ में हमने देखा कि स्ट्विलेस अभी धिरे धिरे डिले होते जा रहा है जिसकी वरी की वज़े से भी हमने देखा डॉलर में उचाल है। नमस्कार, Currency के अगर बात करें तो जापान से हम मैनुफेक्ट्रिंग PMI के आकड़े खराब आते विए दिखेंगे जिसकी जरद से यन में गिरावट है। और उसी का असर पॉजिटिवरी हमने देखा कि डॉलर में परता हुआ दिखाई देरा। इंडेस्ट्रिल एक्टिविटी में भी हमने तेजी आते विए देखी। इरो जोन से भी आज सर्विस PMI के आकरे देखेंगे, मैनुफेक्ट्रिंग PMI के आकरे देखेंगे जो कहिना में थोड़े बहुत सपोर्टिव है बट अभी भी कंसर्ट बना हुआ है। यूएस साइट से मैनुफेक्ट्रिंग सर्विस PMI और फेट चैर्मेन की फिर से स्पीच रहेगी। पिछले दो सेजिन में हमने देखा जो स्पीच थी वो कहीना कहीं डॉलर को बूस्ट करी है। अगर हम टेक्निकली बात करें तो डॉलर इंडेक्स अब 94-50, 94-70 तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है जो कहीना के संकित देता है। सभी करंसी इस पर दबाव रहेगा। इरो में हमने देखा कि एचिबी को क्लाउड के नीचे आ चुका है जो 83-40 तक का लेवल दिखा सकता है। तो ओर और इरो, पाउंड और JPY इनमें हमें बेच के काम करना चाहिए। अधिक जानतारी के लिए आप हमारा यूटूब चैनल सस्काइब कर सकते हैं। इस चैनल में आप तक हम करनसी और कमार्टी के अपडेट लाते रहेंगे। वीडियो पसंद आने पर इसे लाइक और शेयर जरू कीजिए।